बहुत काम आएंगी ये 45 Cooking Tips. सबसे पहले आम के अचार बनाते समय इसमें थोड़ा सा गुड़ डालकर मिलाएं, इससे अचार ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगा। नेक्स्ट है, अदरक का रस पीने से शरीर की फालतू चर्बी खत्म हो जाती है। आप अदरक का रस में शहद मिलाकर भी पी सकते हैं। नेक्स्ट है, कप में से कॉफ़ी के दाग हटाने के लिए उसमें थोड़ी सी सोडा तीन घंटे के लिए भर कर रखें, फिर धो ले, दाग हो साफ हो जाएगा। नेक्स्ट है, स्वादिष्ट पराठों का मज़ा लेना चाहते हैं तो पराठों को तेल में तेल या घी, देसी घी में बनाने की बजाय बटर लगाकर सेकें। नेक्स्ट है, सादा पराठे को कुरकुरा बनाने के लिए आटा गूंथते वक्त उसमें एक उबला आलू मैश करके डालें, क्रिस्पी होने के साथ साथ टेस्टी भी बनेगा। नेक्स्ट है, क्रिस्पी पूरी बनाने के लिए पूरी का आटा टाइट गूंधे। यदि आटा नरम हो गया है तो 30 मिनट तक फ्रीजर में रखें। पूरी बेलने के बाद तेल तेज गर्म तेल में तले, पूरी क्रिस्पी बनेगी और तेल भी कम सोखेगी। नेक्स्ट है, कोई भी भरवा सब्जी बनाते समय मसाले में मूंगफली पाउडर पीसकर भरे। खास तौर से स्टफ भिंडी बनाते समय सब्जी का स्वाद और बढ़ेगा और बढ़ जाएगा। नेक्स्ट है, सब्जी की ग्रेवी बनाते समय यदि उसमें खट्टा ज़्यादा हो गया है तो खट्टापन कम करने के लिए एक टीस्पून शक्कर मिलाएं। नेक्स्ट है, धनिया पत्ती को डंठल तोड़कर उसके पत्ती को किसी भी बंद वाले स्टील की कटोरी या डिब्बे में रखकर फ्रिज में पंद्रह मिनट पंद्रह दिनों तक स्टोर किया जा सकता है। नेक्स्ट है, चांदी के बर्तन पुराने होने पर उनकी चमक चली जाती है। उन्हें तुरंत चमकाने के लिए उन पर केले के छिलके लगड़े, इससे वह पहले के जैसे चम चमकाने लगेंगे। नेक्स्ट है, रोटी के साथ गुड़ खाने से गैस की समस्या ठीक हो जाती है। नेक्स्ट है, चाय पीने से पहले पानी पीने से शरीर हाइड्रेट रहता है और दांत पर चाय में पीने पिए जाने वाले टैनिंग नामक कैल्शियम नहीं चिपकते हैं। नेक्स्ट है, मिक्सी के जार में आम की चटनी बारीक नहीं हो रही है तो जार में थोड़ा सा नमक डालकर चला दे, इससे खट्टेपन से खराब हो रहे ब्लेड एक बार फिर से धार हो जाते हैं। नेक्स्ट है, बर्तन धोने के साबुन में एक कील लगाकर रखने से साबुन जल्दी नहीं गलती है। नेक्स्ट है, अगर थर्मस में से बदबू आ रही है तो पानी में नींबू डालकर धोए। नेक्स्ट है, जो लोग स्ट्रॉबेरी का सेवन करते हैं उनको कब्ज और सीने की जलन से निजात मिलती है। नेक्स्ट है, दाल को पकाते समय उसमें थोड़ा सा टमाटर या दही डालते से डालने से स्वाद और भी बढ़ जाता है। नेक्स्ट है, पापड़ खाना पसंद है तो इस तरह इस तलकर किसी एयर टाइट जार में भरे और फ्रिज में रख दे। ये कई दिनों तक क्रिस्पी बने रहेंगे और आपको बार बार इन्हें तलने के झंझट से मुक्त मिलेगी।
मिल जाएगी। नेक्स्ट है, खीर के लिए यदि बादाम भिगोना भूल गए हैं तो एक कप गर्म पानी में बादाम को 30 मिनट तक भिगो कर रखें, छिलका आसानी से उतर निकल जाएगा। नेक्स्ट है, पनीर को अधिक दिनों तक तरोताज़ा रखने के लिए उसे ब्लोटिंग पेपर में अच्छी तरह लपेट कर रखें। नेक्स्ट है, फ्रिज में रखे टमाटर अगर चिपकने लगे तो उन्हें नमक पानी में रखें, सुबह टमाटर ताज़े हो जाएंगे। नेक्स्ट है, खजूर के साथ बड़ी इलायची खाने से बूढ़ी औरत भी जवान नज़र आती है। नेक्स्ट है, गर्म पानी से चेहरे पर भाप लेने से चेहरे के रोम छिद्र खुल जाते हैं, जिससे चेहरे की सारी गंदगी निकल जाते हैं। नेक्स्ट है, सरसों के तेल में चुटकी भर नमक मिलाकर दांत और मसूड़ों को मसाज करने से दांत साफ हो होती है और मसूड़े मजबूत होती हैं। नेक्स्ट है, जिन लोगों को ज़्यादा बाल झड़ने की समस्या है तो उन्हें गाय की घी नाक में डालने से बाल झड़ना बंद हो जाती है और नया बाल आने लगते हैं। नेक्स्ट है, घर से बाहर निकलते वक्त दही और चीनी खाने से शरीर को अच्छी मात्रा में ग्लूकोज मिलती है, जिससे तुरंत एनर्जी मिलता है। नेक्स्ट है, नीचे बैठकर भोजन खाते वक्त बार बार प्लेट की तरफ झुकना पड़ता है और पी फिर पीछे होने से पेट की मांसपेशियों निरंतर काम करती है, जिससे पाचन क्रिया मजबूत होती है। नेक्स्ट है, अगर आप टूटी हुई कंघी से कंघी करेंगे तो आपके घर में कभी भी बरकत नहीं आएगी। नेक्स्ट है, घी और अदरक का रस मिलाकर पीने से कमर दर्द में आराम मिलता है। नेक्स्ट है, ज़्यादा खट्टी चीज़ें खाने से जल्दी बुढ़ापा आती है। नेक्स्ट है, बासी मुँह दही से याददाश्त मजबूत होती है, दही खाने से याददाश्त मजबूत होती है। नेक्स्ट है, नीम के तेल को गर्म करके सर पर लगाने से अकल बढ़ती है। नेक्स्ट है, अगर आपको ब्लड प्रेशर की समस्या है तो जब भी नहाए तो फ़ौरन नहाने के बाद एक गिलास पानी पिए, इससे ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहेगा। नेक्स्ट है, कटे हुए नींबू पर चीनी लगाकर होठों पर स्क्रब करने से होठों का कालापन दूर होता है और होठों का रंग गुलाबी होने लगता है। नेक्स्ट है, कभी कभी मुंह की सफाई करने के बाद भी मुंह से बदबू आती है तो यह भी लीवर खराब होने की संकेत है। नेक्स्ट है, आंवला में नमक लगाकर चावल में रखने से चावलों में कीड़े नहीं लगते हैं। नेक्स्ट है, कटे हुए सेब पर नींबू का रस लगाकर रखने से काला नहीं पड़ता है। नेक्स्ट है, ब्रेड को तेल में भिगोकर तले, तेल कम खर्च होगा तथा स्वाद भी अच्छा आएगा। नेक्स्ट है, जो औरतें खड़े होकर झाड़ू पोछा करती है उन्हें अक्सर पैरों में दर्द रहते हैं। नेक्स्ट है, जो औरतें बैठकर झाड़ू पोछा करती है उन्हें कभी भी पेट की बीमारी नहीं होती। इस तरह से दादी और नानी के कुछ बताए हुए टिप्स एंड ट्रिक्स है। धन्यवाद।